Hello everybody, welcome to our channel Our Health and Wellness. So today we are going to discuss about animals and their feeding habits. Class three के स्टूडेंट्स के लिए science का chapter animals and their feeding habits. जितने भी लिविंग इंडिविजुअल्स हैं, चाहे वो एनिमल्स हों या ह्यूमन बींग्स हों, उनको जीने के लिए फूड चाहिए। All the living beings need food to live. अब प्लांट्स तो अपना फूड बना सकते हैं, बट एनिमल्स का जो फूड होता है वो प्लांट्स या बाकी एनिमल्स ही होते हैं। अब एनिमल्स को फूड क्यों चाहिए? एनर्जी के लिए चाहिए, हेल्दी ग्रो करने के लिए चाहिए या मूव अराउंड करने के लिए चाहिए। अलग अलग एनिमल्स अलग अलग तरह का फूड खाते हैं। कुछ एनिमल्स प्लांट्स और उसकी लीव्स खाते हैं, जबकि कुछ एनिमल्स फ्लैश खाते हैं। किसका फ्लैश खाते हैं? प्लांट ईटिंग एनिमल्स का फ्लैश खाते हैं। तो कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं कि वो प्लांट्स भी खा सकते हैं और फ्लैश भी खाते हैं दूसरे एनिमल्स का। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट जितने भी एनिमल्स हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्लांट्स पर ही डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए, और यही एक फूड चेन बनाता है। तो जितनी भी फूड चेन्स होती हैं वो एक ग्रीन प्लांट से ही स्टार्ट होती हैं। अब हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले प्लांट ईटिंग एनिमल्स के बारे में। तो कुछ एनिमल्स होते हैं जैसे cow, deer, giraffe, horse, goat, zebra. तो ये ऐसे एनिमल्स हैं जो प्लांट ईटिंग एनिमल्स हैं। ये सिर्फ लीव्स खाते हैं, फ्रूट्स खाएंगे, रूट्स खाएंगे प्लांट्स की या फिर ग्रास खाएंगे। और ऐसे एनिमल्स को हम हर्बीवोर्स या फिर प्लांट ईटिंग एनिमल्स कहते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं फ्लैश ईटिंग एनिमल्स। अब कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जैसे lion, tiger, snake, dog, wolf, cat. अब ये एनिमल्स दूसरे एनिमल्स का फ्लैश खाते हैं। इनको हम फ्लैश ईटिंग एनिमल्स या फिर कार्निवोर्स भी कहते हैं। अब कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जो प्लांट्स भी खाते हैं और फ्लैश ईटिंग एनिमल्स भी खाते हैं। अब इनके एग्जाम्पल्स हो जाते हैं ह्यूमन बींग्स, रकून, क्रो या फिर बेयर। इस तरह के एनिमल्स को हम ओमनीवोर्स कहते हैं। अब हम फीडिंग हैबिट्स ऑफ एनिमल्स के बारे में बात करेंगे। अब अलग-अलग एनिमल्स अपना फूड अलग-अलग तरीके से खाते हैं और उनके जो मुंह का स्ट्रक्चर है, जॉस का स्ट्रक्चर है या फिर टीथ का स्ट्रक्चर है, वो डिपेंड करता है किस तरह का फूड वो खाते हैं। अब कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो सीधे ही अपना खाना निगल जाते हैं, वो अपना खाना चबाते नहीं हैं। अब क्यों नहीं चबाते हैं इसके बारे में अब हम जानेंगे। तो कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जैसे स्नेक, लिजार्ड, फ्रॉग, ये अपना खाना सीधे निगल जाते हैं और उसको चबाते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि उनके चबाने वाले दांत होते ही नहीं हैं, वो अपना खाना ऐसे ही निगल जाते हैं। फ्रॉग की बात करें, एक लंबी सी स्टिकी टंग होती है, जब भी इंसेक्ट उस पर बैठती है उनकी टंग पर चिपक जाती है और फ्रॉग उसे अंदर ले लेता है।
तो इस तरह से फ्रॉग अपना खाना खाता है। अब कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो ग्राइंड करेंगे, टीयर करेंगे, च्यू करेंगे, मतलब अच्छे से चबा चबा के, तोड़ मड़ोड़ के, चबा चबा के उसको खाएँगे, फ्लैश को खाएँगे। उनके एग्जाम्पल्स हो जाते हैं फॉक्स, टाइगर, पैंथर या फिर लॉयन। इनके पास शार्प पॉइंटेड फ्रंट टीथ होते हैं ताकि वो फ्लैश को टीयर कर सकें। इसके साथ ही साथ उनके पास चबाने वाले स्ट्रॉन्ग दांत होते हैं ताकि वो मीट और बोन्स को चबा सकें। अब कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो नॉ करते हैं अपने फूड को। इनके एग्जाम्पल्स हो जाते हैं रैट, स्क्वायरल या फिर रैबिट। तो ये क्या खाना प्रेफर करते हैं? ये हार्ड ग्रेन्स या फिर नट्स को खाना प्रेफर करते हैं। ये नट्स क्योंकि बहुत हार्ड होते हैं तो इनके फ्रंट के दांत बहुत ही शार्प होते हैं, वो उसको कुतर कुतर के खाते हैं, जिसको हम ग्नोइंग कहते हैं। ये एनिमल्स छोटे छोटे टुकड़ों में अपना फूड खाते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं ऐसे एनिमल्स जो ग्रास खाते हैं या फिर कर्ड च्यू करते हैं। तो काउज एंड बफेलोस को अलग तरीके से खाना खाते हैं। पहले तो अपना खाना निगल लेते हैं, फिर वापस पेट से इनका खाना मुँह में आ जाता है और वो उसको चबाते रहते हैं। इस प्रोसेस को हम च्यूइंग द कर्ड बोलते हैं। नेक्स्ट आ जाता है ऐसे एनिमल्स जो लैप करते हैं, मतलब जीभ निकाल के एक तरह से चाटते हैं अपना खाना और उसको इस तरह से खाते हैं। जैसे डॉग एंड कैट, अक्सर हमने देखा होगा कि डॉग और कैट अपनी जीभ का इस्तेमाल करके पानी पीते हैं या फिर दूध पीते हैं, इसको हम लैपिंग कहते हैं। अब कुछ बाकी एनिमल्स की फीडिंग हैबिट्स के बारे में बात करेंगे। अब जैसे कुछ एनिमल्स होते हैं जैसे जिराफ, वो अपनी लंबी गर्दन लेके, या फिर जैसे एलिफेंट है वो अपनी लंबी सूंड लेके खाना लेते हैं। बटरफ्लाइज, मॉस्क्यूटोज या फिर लीचेस की बात करें तो उनके पास एक फीडिंग ट्यूब होता है, एक ट्यूब जैसा होता है मुंह की जगह, जो हम स्ट्रॉ की तरह वर्क करता है। जैसे हम कोल्ड ड्रिंक पीते हैं एक पाइप से, स्ट्रॉ से, इसी तरह से बटरफ्लाइज, लीचेस और मॉस्क्यूटोज अपना खाना खाते हैं। बटरफ्लाई अपना ट्यूब यूज़ करती है ताकि फ्लावर से नेक्टर सक कर सके, और मॉस्किटोज और लीचेस एनिमल्स का ब्लड सक करते हैं। नेक्स्ट आ जाता है एनिमल किंगडम काफ़ी बड़ा है, बहुत सारे ह्यूज वैरायटी ऑफ एनिमल्स हम अर्थ पर देखते हैं, हमें इनको प्रोटेक्ट करना चाहिए। हज़ारों साल पहले लोगों को लगा कि कुछ एनिमल्स यूज़फुल हो सकते हैं तो उनको पालतू बनाना शुरू कर दिया। उनको ट्रेनिंग दी गई ताकि वो अलग-अलग काम कर सकें। अब वो एनिमल्स जो फार्म्स में रियर करे जाते हैं या घर में रियर करे जाते हैं यूज़फुल कामों के लिए, उनको हम डोमेस्टिक एनिमल्स कहते हैं। लोग बहुत ध्यान रखते हैं डोमेस्टिक एनिमल्स का, वो उन्हें खाना देते हैं, क्लीन जगह देते हैं रहने के लिए, क्लीन फूड, पानी देते हैं, और उनके लिए स्पेशल डॉक्टर्स भी होते हैं एनिमल्स के लिए, जिनको हम वेटनरी डॉक्टर्स कहते हैं। हमें एनिमल्स को हर्ट नहीं करना चाहिए, टीज नहीं करना चाहिए और उनके लिए हमेशा काइंड रहना चाहिए। So that's all for the day. I hope बच्चों को ये लेसन पसंद आया होगा। Thank you so much.